नमस्कार बच्चों, आज के इस एपिसोड में, इस वीडियो में हम बात करेंगे Class 10 संस्कृत के सेकंड टर्म के एग्जाम के Sample Question Paper की। साथ ही साथ हम समझेंगे इस एग्जाम के पैटर्न को, बात करेंगे blueprint की, क्या कुछ पूछा जाएगा, कहाँ से पूछा जाएगा, 2 मार्कर क्वेश्चन कितने रहेंगे, 3 मार्कर कितने रहेंगे, 4 मार्कर क्वेश्चन कितने रहेंगे, पठित अवबोधनम में क्या कुछ रहेगा और अपठित में क्या कुछ रहेगा, यानी बहुत सारी चीज़ें हम यहाँ पर डिस्कस करेंगे। साथ ही साथ हम टाइम मैनेजमेंट की भी बात करेंगे क्योंकि वो भी उतना ही इंपॉर्टेंट है। टाइम मैनेजमेंट के बिना बहुत कुछ गड़बड़ हो जाता है, अगर आपकी तैयारी है तो भी गड़बड़ हो जाता है, और अगर तैयारी नहीं है तो उससे भी ज़्यादा ज़रूरी है कि हम अपने माइंड में लेकर के चलें कि कितने टाइम में हमें कौन सा पार्ट निपटाना है या फिर करना है। तो चलिए शुरुआत करते हैं हम इस वीडियो की। जैसा कि आप अपनी स्क्रीन के ऊपर देख पा रहे हैं, ये हमारा संस्कृत का Sample Question Paper है, इसी सेशन का है, सेकंड टर्म का है, क्लास आपकी 10th है, संस्कृतम कोड 122 122। टाइम हमारा 2 घंटे का ही रहेगा और टोटल मार्क्स है वो आपके 40 रहने वाले हैं। सबसे इंपॉर्टेंट, सबसे पहले दिए गए इंस्ट्रक्शंस किसी भी क्वेश्चन पेपर से पहले सबसे इंपॉर्टेंट होते हैं, वो इंस्ट्रक्शंस को हम रीड कर लें ताकि कई सारी चीज़ें हमारी क्लियर हो जाए। यहाँ पे कुछ जनरल इंस्ट्रक्शंस दिए गए हैं। पहला दिया गया कि हमें इंश्योर करना है, जैसे क्वेश्चन पेपर आपको मिले तो आप, अ, ये इंश्योर कीजिए कि इसमें 7 पेज दिए गए हैं, ओके, कुछ कम तो नहीं है। उसके बाद आपको इंश्योर करना है कि प्रश्न पत्र में 9 प्रश्न हो, 9 क्वेश्चन हो, ये आपको इंश्योर करना है, चेक करना है, क्लियर। यानी कि अगर ये मिल जाए इट मीन्स दैट आपको क्वेश्चन पेपर ठीक मिल गया। उसके बाद आपको 20 मिनट्स, जो पहले 20 मिनट्स हो सकता है 15 मिनट्स मिले, यानी कि 15 टू 20 मिनट्स आपको दिए जाएँगे क्वेश्चन पेपर को रीड करने के लिए। ओके, इसमें क्या करना है आपको, आपकी उत्तर पुस्तिका, आपकी आंसर बुकलेट है, उसके ऊपर कुछ नहीं लिखना। जैसा कि आप सभी को पता है, 2 एग्जाम आपके पहले हो चुके हैं, आपने इंग्लिश का भी दे दिया, आपका मैथ्स का हो चुका है, तो नीड नॉट टू वरी, वो सेम ही आपके इंस्ट्रक्शंस यहाँ पे दिए गए हैं। उसके बाद ये है कि उत्तर लिखने से पहले प्रश्न से क्रमांक अवश्यम लिखनी है, यानी कि हमें क्वेश्चन नंबर जरूर लिखना है, गड़बड़ नहीं करनी है कि जो क्वेश्चन नंबर क्वेश्चन पेपर में दिया गया वही हमें लिखना है। प्रश्न संख्या हमें प्रश्न पत्र के अनुसार ही लिखनी है, ओके, 1, उसके बाद हम थर्ड करें तो थर्ड लिखेंगे, ना कि सेकंड लिखेंगे। ये भी एक नेचुरल सी बात है कि सबको पता है, लेकिन फिर भी माइंड में लेकर के चलना कि गलती नहीं करनी। उसके साथ साथ यहाँ पे है कि जितने भी आप आंसर दोगे वो आंसर संस्कृत में ही होने चाहिए, हिंदी इंग्लिश में नहीं देने हैं। और इसके साथ साथ अलग-अलग जो आपको क्वेश्चंस दिए गए हैं वहाँ पर इंस्ट्रक्शंस देंगे, उनको हमें ध्यान से पढ़ना है। तो ये हो गए हमारे इंस्ट्रक्शंस और ये सेम एज इट इज इसी टाइप के इंस्ट्रक्शंस आपके क्वेश्चन पेपर में मिलेंगे। ओके, तो यहाँ से आपने अगर इनको रीड कर लिया तो आपका 1 से 2 मिनट वहाँ बच जाएगा। उसके बाद हम देखते हैं पहला जो हमारा पार्ट रहेगा, इसमें है वर्णात्मक प्रश्न दिए गए, वर्णात्मक प्रश्न।
और यहाँ पे पहला, यानी कि इसमें पहला जो हमारा पार्ट रहेगा वो अपठित अवबोधनम का रहेगा। अपठित अवबोधनम क्या होता है? अपठित गद्यांश। ओके, जैसा कि आपका हिंदी में होता है या अनसीन पैसेज इंग्लिश में होता है, तो सेम एज इट इज रहेगा। यहाँ पे ये टेन मार्क्स का दिया गया कि अधोलिखितम गद्यांश पठित्वा हमें पढ़ना है भाई, और उसके बाद प्रदत्त प्रश्नाम उत्तराणि संस्कृतेन लिखत, और पढ़ने के बाद जो भी क्वेश्चंस दिए गए उनके आंसर हमें संस्कृत में लिखने हैं। ओके, तो ये आपका यहाँ पे गद्यांश दिया गया है जिसको आपको रीड करना है। इस ये जो Question Paper है ये मैं पीडीएफ आपको शेयर कर दूंगा। कहाँ शेयर कर दूंगा? ये आपको मिल जाएगा टेलीग्राम के चैनल के ऊपर, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा आपको। क्लियर? तो ये आपको करना है, इसको एक बार देख लीजिए, स्क्रीनशॉट लेना चाहिए तो ले लीजिए, अदरवाइज मैं पीडीएफ शेयर करने वाला हूँ। तो इसी पर बेस्ड रहेंगे आपके क्वेश्चंस। ओके, क्वेश्चन किस टाइप के रहेंगे? यहाँ देखिए फोर टाइप्स के आपको क्वेश्चन मिलने वाले हैं पहले पे बेस पे। जैसे पहला आपका रहेगा, इसमें से दो क्वेश्चन आपको करने होंगे। ओके, पहला जो क्वेश्चन रहेगा इसमें से एनी टू करने, एनी टू मतलब एनी टू ही करना है जो आपको अच्छे से आ रहे हैं, और एक पदेन उत्तरत, यानी कि एक पद में एक शब्द में आपको उत्तर देना है। क्लियर? तो ये आपके तीन दिए होंगे, इसमें से आपको करना होगा कोई दो। क्लियर? वन मार्क ईच, यानी कि टू मार्क्स के हो जाएंगे। उसके बाद दूसरा जो पार्ट रहेगा इसी में अपठित अवबोधनम में, वो रहेगा आपको पूर्ण वाक्य में उत्तर लिखना है। दो क्वेश्चन करने, संस्कृत में आंसर देने, एनी टू। यहाँ पर भी एक इंटरनल चॉइसेस आपको मिल रही है कि इनमें से एनी टू करने, आंसर आपको इजीली गद्यांश में मिल जाएंगे। ओके, मुश्किल नहीं होंगे। उसके बाद नेक्स्ट है आपका कि इस अनुच्छेद का हमें एक शीर्ष शीर्षक देना है, किसमें? संस्कृत में लिखना है हमें। क्लियर? तो एक शीर्षक, एक टाइटल हमें देना है, तो आपको करना है। जब आप उस अनुच्छेद को पढ़ोगे, यानी कि सबसे पहले काम हमें यही करना है ना, Question Paper मिला हमने देख लिया, उसके बाद अनुच्छेद को ही पढ़ना हमें, तो उसमें हमें वो टाइटल मिल जाएगा, ईजिली मिल जाएगा। तो ये रहेगा आपका, यानी कि टू प्लस यहाँ पे four, six plus one seven हो गए, और लास्ट हमारा रहेगा इसमें हमें प्रश्न पत्र, जो प्रश्न दिए गए थ्री क्वेश्चन है उनके आंसर देने हैं, वन मार्कर है। तो जैसे ये भी इसी के अकॉर्डिंग रहेंगे जो पूछा गया। तो यहाँ देखिए कि ये टोटल हमारा टेन मार्क्स का रह जाएगा अपठित अवबोधनम। ओके, फोर टाइप के क्वेश्चन रहेंगे, एक पद वाले रहेंगे, एक वाक्य वाले रहेंगे, हमें टाइटल देना है और उसके बाद निर्देश के अकॉर्डिंग आपके वन मार्कर क्वेश्चन रहेंगे। इसमें से भी आपको इंटरनल चॉइसेस मिलने वाली है, फोर में से एनी थ्री आपको करने हैं। क्लियर? उसके बाद नेक्स्ट हमारा रहेगा रचनात्मक कार्य। रचनात्मक कार्य मतलब जिस तरीके से आपको राइटिंग स्किल्स में मिलता है, क्रिएटिव राइटिंग स्किल इंग्लिश में मिलता है, ऐसे ही अपने यहाँ पे हिंदी में भी होता है, तो वही सब कुछ यहाँ पे मिलेगा। तो इसमें देखिए फर्स्ट जो हमें दिया गया रचनात्मक कार्य में, हमें यहाँ पे पत्र दिया गया है। क्लियर? और इसमें हमें पत्र में बहुत सारे रिक्त स्थान दिए गए हैं, तो इनको हमें फिल करना है। लेकिन ये आसान इसलिए आपके लिए रहेगा क्योंकि यहाँ पे हमें ऑप्शंस में मिलेंगे। तो ये पत्र हो गया और यहाँ पे हमें टेन पॉइंट्स दिए गए और यहाँ पे हमें मंजूषा यानी कि हिंट, कुंजी दी गई है।
ओके, तो थोड़ा सी भी अगर आप प्रैक्टिस करके जाओगे तो आप इजीली इसको कर पाओगे। क्लियर, समझ में आ रहा ना? थोड़ा सा रीड करना है, तुक्के सीधे नहीं लगाने, और I hope so कि आपकी संस्कृत भी स्ट्रोंग होगी। तो मतलब स्ट्रोंग है तो ये बिल्कुल आसान रहने वाला है। तो ये रहेगा आपका, इसमें देखिए क्या कुछ रहेगा मार्क्स आपके टेन यहाँ पर फिलअप्स दिए गए और पर फिलअप का हाफ का हाफ मार्क्स है, जैसा कि हमने ऊपर देखा था। यहाँ दोबारा से देखिए कि आपको एक फिलअप जो दिया गया उसका आपका हाफ मार्क्स मिलेगा, यानी कि टेन दिए गए तो आपको फाइव मार्क्स यहाँ से मिलेंगे। तो कोशिश करनी है कि हम बड़े ध्यान से करें तो आपके ये मार्क्स भी बहुत आसान रहने वाले और टाइम आपको बिल्कुल भी नहीं लगेगा। ओके, तो ये हो गया आपका फिफ्टीन, यानी कि इसमें टाइम को कैसे लेके चलना है। पहला जो आधा घंटा है थर्टी मिनट्स है, उसमें आपका पहला पार्ट यानी कि अपठित अवबोधनम हो जाना चाहिए। क्लियर। और 45 मिनट्स जब आपके टाइम हो तब तक आपका ये पत्र भी हो जाना चाहिए, यानी कि पहले 45 मिनट्स में। तो ये आप टाइम साथ में लेके चलोगे, नोट कर लीजिए कि इसके अकॉर्डिंग हमें चलना है, कोशिश करनी है। उसके बाद थर्ड जो आपका क्वेश्चन रहेगा, तीसरा हमारा प्रश्न रहेगा यहाँ पर, वो रहेगा यहाँ पर हमें एक चित्र दिया गया है, प्रदत्तम चित्रम दृष्टवा, भाई दिख रहा है चित्र, आपको भी दिख रहा होगा। ओके, और इसमें क्या करना है कि जो मंजूषाया हमें जो कुंजी दी गई है वहाँ पे कुछ शब्द दिए गए, उनकी हेल्प से संस्कृत में हमें इसको लिखना है कि इसमें क्या कुछ दिखाई दे रहा है, यानी कि चित्र का वर्णन करना। बिल्कुल आसान सा है। ओके, तो यहाँ पर हमें उसके लिए हिंट भी दिए गए, काफ़ी सारे वर्ड्स भी दिए गए। यहाँ पहली चीज़ देख लीजिए कि ये फाइव मार्क्स का रहेगा। ओके, तो ये यहाँ देखिए कि इसके लिए हमें हिंट दिए गए, ये है कि इसमें क्या कुछ हो रहा है कि यहाँ पे दंड शुल्कम, आरक्षम, सुरक्षाएँ, धार्यतवा, दुर्घटनाएँ, निर्बाधनम, आमंत्रम, ओके, शुल्क प्राप्ति पत्रम, मोटरसाइकिल चालक, आत्मरक्षाएँ, ये सब कुछ इसमें दिया गया है। जिस तरीके से चालान काटा जा रहा है उसका ये पिक्चर है। तो हमें इन वर्ड्स को यूज करते हुए उसका वर्णन करना है। तो ये आपका फाइव मार्क्स का रहेगा। ये यहाँ तक थर्ड क्वेश्चन आप करो तब तक आपका एक घंटा हो जाना चाहिए। ओके, यानी कि एक घंटे में ये आपके शुरुआत के ट्वेंटी मिनट्स आपको कर लें, ट्वेंटी मार्क्स के जो आपका क्वेश्चन है वो हो जाने चाहिए। क्लियर, यानी कि फर्स्ट हो गया टेन मार्क्स का, वो थर्टी मिनट्स में करना है। नेक्स्ट फाइव है वो आपका फिफ्टीन मिनट्स में हो जाना चाहिए। और ये आपका जो चित्र को देख करके आपका वर्णन करना है तो ये आपका भी आपका फिफ्टीन मिनट्स लगने चाहिए, यानी कि आपका हो जाना चाहिए फर्स्ट सिक्सटी मिनट्स एक घंटे में। तो ये रहेगा थर्ड तक। उसके बाद नेक्स्ट हमें क्या दिया गया, इसमें ऑप्शन भी आपके पास। ओके, इसके साथ साथ यहाँ पे ऑप्शन भी दिया गया कि अगर आप वो ना करो, मान लीजिए कि आपको ऐसा लगता है, हालांकि उसके साथ जाना ज़्यादा ईजी रहेगा। यहाँ पे दिया गया कि हमें संस्कृत वाक्य एवं अनु एकम अनुच्छेद लिखत, यहाँ पे जो हमें दिया गया इनके बेस पर, जैसे सा का आपणे, जो टॉपिक दिया गया है इसके ऊपर हमें अनुच्छेद लिखना और इसके लिए भी हमें कुंजी दी गई है। ओके, यानी कि संस्कृत में बहुत कुछ आसान होता है, बहुत कुछ हिंट भी दिए गए हैं, ऑप्शंस हर जगह आपको मिल रहे हैं, इंटरनल चॉइसेस मिल रहे हैं। तो अगर आप पत्र लेखनम के साथ नहीं जाना चाहते तो यहाँ पर अनुच्छेद लेखनम कर सकते हो, अनुच्छेद लिख सकते हो आप, ये भी सेम मार्क्स रहेंगे, यानी कि फाइव मार्क्स आपको दिए जाएंगे यहाँ पर। उसके बाद फोर्थ जो हमारा क्वेश्चन रहेगा, फोर्थ क्वेश्चन को देखिए कि अधोलिखतानि वाक्यानि संस्कृत भाषा अनुदे लिखत। हमें क्या करना है कि आगे जो कुछ वाक्य दिए गए हिंदी और इंग्लिश दोनों में दिए गए, इनको हमें ट्रांसलेट करना है संस्कृत में। कितने करने हैं? एनी फाइव। ओके, इतने शायद किसी भी सब्जेक्ट में आपको इंटरनल चॉइसेस नहीं मिलती, किसी भी सब्जेक्ट में, किसी और सब्जेक्ट में भी अगर मिल जाए इतनी इंटरनल चॉइसेस, शायद सब में आप पूरा स्कोर कर दो। ओके, टॉपर स्टूडेंट्स के साथ ये प्रॉब्लम रहती है कि एक आध गड़बड़ होता है और मार्क्स वहीं पे नाइन्टी सेवन एट पे अटक जाते हैं, लेकिन इतनी चॉइसेस मिल रही है तो शायद ईजी है यहाँ पे स्कोर करना। यहाँ देखिए घर के बाहर दो बच्चे खेल रहे हैं, मेघदूतम कालिदास की प्रसिद्ध रचना है, तुम सब तुम सब कल क्यों नहीं आए थे, वे दोनों वहाँ जाएं। यानी इस टाइप से जो आपको ईजी लगे उनको आपको संस्कृत में ट्रांसलेट करना है, और अगर कहीं पे दो में गड़बड़ लगे तो वो छोड़ सकते हो, स्किप कर सकते हो। उसके बाद पठित अवबोधनम की अगर बात करें, यहाँ देखिए कि ये भी आपका फाइव मार्क्स का था। उसके बाद पठित अवबोधनम की अगर हम बात करें, यहाँ पे हमें एक गद्यांश दिया गया है। ओके, ये पठित अवबोधनम मतलब पठित गद्यांश है आपका, तो इसको आपको रीड करना और उन क्वेश्चंस जो दिए गए हैं सेम पैटर्न पर बेस्ड रहेंगे, हालांकि मार्क्स यहाँ पे कम हो जाएंगे, इनके आंसर देने। यहाँ देखिए कि पहला एक पदेन उत्तरम है, यहाँ पे आपको देना तो केवल टू क्वेश्चन करने हैं, हाफ मार्क्स ईच है, वन मार्क्स के हो जाएंगे। यहाँ पे पूर्ण वाक्य में आंसर आपको देना है, तो ये टू क्वेश्चन यहाँ पे करने, तो ये आपके टू मार्क्स के हो जाएंगे। क्लियर। उसके बाद सिक्स्थ क्वेश्चन को देखिए, छठा जो हमारा प्रश्न रहेगा यहाँ पर अधोलिखतम पद्यांशम पठित्वा प्रदत्त प्रश्नाम उत्तराणि संस्कृतेन लिखत। यहाँ पर भी सेम ही बात कही गई है कि भाई ये पढ़ लीजिए, पद्यांशम दिया गया, इसको पढ़ने के बाद जो क्वेश्चंस दिए गए क्वेश्चंस दिए गए तो उनके आंसर आपको देने हैं संस्कृत में। ओके, तो यहाँ पे देखिए ये हमारा पद्यांश दिया होगा, तो एक पदेन उत्तरत, दो रहेंगे आपके वन मार्क्स के, हाफ मार्क्स ईच, और ये रहेंगे पूर्ण वाक्य वाले, यहाँ पे भी टू करने यानी कि थ्री मार्क्स का यहाँ पर हो जाएगा सेम, यानी कि एक गद्यांश रहेगा पठित में से, एक आपका पद्यांश रहेगा। रीड करोगे आंसर वहीं से निकल रहा है आपका, मुश्किल नहीं है। उसके बाद यहाँ तक हम पहुँच चुके हैं। नेक्स्ट हमारा रहेगा अधोलिखतम नाट्यांश, यानी कि नाट्यांश पर आधारित रहेगा, इसको हमें पढ़ना है और इन पर बेस्ड जो आंसर्स हमें देने हैं, क्वेश्चंस के आंसर वो संस्कृत में देने हैं। तो ये आपको रीड करोगे और उसके बाद सेम पैटर्न रहेगा, थ्री मार्क्स का ये रहेगा, यानी कि नाइन मार्क्स का। थ्री मार्क्स का आपका गद्यांश रहेगा, थ्री मार्क्स का आपका पद्यांश रहेगा, थ्री मार्क्स का आपका नाट्यांश रहेगा। ओके, टोटल नाइन मार्क्स के हो जाएंगे। तो यहाँ पर भी सेम है, आपको एनी टू कीजिए, यहाँ पर एनी टू कीजिए, ये एक पद वाले हैं और ये आपको पूर्ण वाक्य में आंसर देने, आंसर आपको संस्कृत में ही देने का प्रयास करना है। ओके, उसके बाद नेक्स्ट रहेगा हमें यहाँ पर दिया गया एक श्लोक और श्लोक का क्या करना है हमें यहाँ पर श्लोक दिया गया है, इसमें जो भी फिलअप्स दिए गए उनको या तो फिल कीजिए, ओके फिल करना है, और हमें यहाँ पर मंजूषा कुंजी भी दी गई है, या तो ये कीजिए। उसके बाद सेकंड यहाँ पे एक ऑप्शन भी दिया गया, इंटरनल चॉइसेस दी गई है, सेम तरीके से भावार्थ है उसको आपको लिखना है और उसमें भी फिलअप्स के लिए आपको कुछ वर्ड्स दिए गए, बस इतना सा करना है, दोनों में से कोई एक कीजिएगा। इसके मार्क्स है यहाँ पे टू मार्क्स आपको मिलेंगे। उसके बाद नेक्स्ट है हमें अधोलिख कथांशम समुचित क्रमेण लिखत, फोर मार्क्स का रहेगा। इसमें हमें कुछ कथन दिए गए और क्या करना है हमें, इन कथन को क्रमानुसार लिखना है। ओके, क्रमानुसार ठीक से आपने लगा दिए, एट यहाँ पे सेंटेंसेस दिए गए, ठीक से सीक्वेंस के अकॉर्डिंग लगा दिए तो आपके फोर मार्क्स हो जाएंगे, यानी कि पर सेंटेंस एक वाक्य का हाफ मार्क्स मिलेगा। लेकिन ये ध्यान रखना कि अगर एक वाक्य रॉन्ग होता है तो इट मीन्स वो अकेला रॉन्ग नहीं होगा, वो एक दो को और भी रॉन्ग करेगा। तो ये हमें ध्यान रखना है कि पहले समझना है कि ये पूरा जो घटनाक्रम चल क्या रहा है उसके अकॉर्डिंग हम लिखेंगे। तो ये रहेगा आपका एग्जाम, उसका पैटर्न, और ये ध्यान रखना है टाइम का सबसे ज़्यादा ज़्यादा ज़रूरी है कि आपका फर्स्ट वन आवर में क्या हो जाना चाहिए, आपका पहला अपठित गद्यांश हो जाना चाहिए, उसके बाद दूसरा आपका पत्र लेखनम है, उसके बाद चित्र का वर्णन करना है, वो आपके पहले घंटे में हो जाना चाहिए। उसके बाद आप पठित जो भी हमें दिया गया वो लास्ट के वन आवर में हम कर पाएंगे। अगर आपने शुरुआत में टाइम ज़्यादा ले लिया तो लास्ट में टाइम आपका ज़्यादा लग जाएगा, तो वो गड़बड़ हमें नहीं करनी है। इसका ये जो Question Paper मैंने शेयर किया है इसकी पीडीएफ है आपको मिल जाएगी। कहाँ मिलेगी ये पीडीएफ? अभी जैसे वीडियो पब्लिश हुआ है उसके ठीक एक घंटे के बाद आपको मिलेगी। ये मिलेगी टेलीग्राम के चैनल के ऊपर, उसका लिंक नीचे दिया गया। अदरवाइज क्या करना है, GEOGRAPHY GURU एक साथ सर्च कीजिए, ओके, और चैनल को ज्वाइन कर लीजिए। आगे भी इन फ्यूचर के लिए भी बेटर रहेगा क्योंकि बहुत सारी इन्फॉर्मेशन है, बहुत सारे वीडियोज़ है, वो वहीं पर उनके लिंक शेयर किए जाते हैं। तो आज के लिए बस इतना ही। Thank you, bye bye, have a nice day.